खबर गया से आ रही है जहां 12 चट्टी से दो कुख्यात नकसली को पुलिस ने गिरफतार किया है गिरफतार कुख्यात नकसली के पास से एक अत्याधुनिक AK-56 राइफल भारी मात्रा में डेटोनेटर और संतानने पीस जिन्दा कार्टूस के अलावा नकसली साहित और कई आपति जनक सामान बरामत किये गये हैं गिरफतार कुख्यात नकसलीयों पर जहारखंड में 50 लाख और बिहार में 10 लाख का इनाम रखा गया है बिहार और जहारखंड के दरजनों जिलों में कई मामले दरज हैं और अंगाबाद जिले में नकसली हमले में सही जवानों के कांड में भी गिरफतार नकसलीों की सनलिप्तता थी। गया के SSP हरप्रीत कॉर्ड ने एक प्रेस कॉन्फरेंस कर कुख्यात नकसलीों के बारे में विस्तृत जानकारी दी है। विदितों की बिहार और जार्खंड के सीमा वर्ती छेतर में बिहार पुलिस, सीर पीअफ और सीमा ससस्त्र बल्क के सैयुक्त ओप्रेशन में गया पुलिस को इतनी बड़ी सफलता हाथ लगी है। SSP हरप्रीत कॉर्ण ने बताया कि गिरफतार कुख्यात नकसलीों के निसान देही पर कई बड़ी सुराग हाथ लगने से सर्च ओप्रेशन जारी है। जिसमें डिप्टी कमार्णेंट अंगोद कुमार थे, असिस्टेंट कमार्णेंट रामवीर थे, असिस्टेंट कमार्णेंट रवी कुमार और बाकी SSB के अन्य जवान थे और गया जिलाबल के लोग थे। तो यह उप्रेशन लाँच हुआ, तो यह पता चला कि एक जो नक्सलिया अभिजीत यादव, उर्फ बनवारी यादव, उर्फ महावीर यादव, यह अपने एक स्पोटर के साथ एक काउं है दुवारी, वहाँ पे जंगलों में इनके होने की सुचना मिली। तो उसी में यह वहाँ पे सर्चो मिहाँ चला, तो वहाँ पे इसको जंगल में इसकी गिर्फतारी हुई है आज मॉर्निंग में, इसके पास से एक एक 56 बरामद हुआ है, और 97 लाइव राउंड बरामद हुए हैं, पांच डेटोनिटर्स मिले हैं, पांच सिम मिले हैं, एक मोबाइल मिला है, और एक लेवी लेने वाले जो लेवी ये लेते थे, एक बुक भी मिला, एक बैग है, इनका पांच जिसमें लोगा थ्यार रखते हैं, ते बहुत ही काफी टाइम से इसको इसकी तलाश थी गया पुलिस को, रंगाबाद को, चत्रा और पुलामो पुलिस क तो ये बहुत सारे भी मैं दूंगी आपको जो लिस्ट है, इसकी उपर जारखंड में दसलाग का इनाम है और बिहार में पचास हजार का इनाम इस पे डेकलेर्ड है, इसका काफी लंबा प्रादिक इतिहास है, ये दो हजार नौ में एक्टिव हुआ था, इस जो है, जो मा कमांडर तक पहुंचा और अभी नमबर 22 में ही इसको बनाया गया है, इसके साथ जो पकडा गया है, उसका नीयाडव, उर्फ लल्लन याडव और ये रहना वाला है वर्वा दोरी काउं का थाना ये हरिहर गंज जिला पलामू वहां का रहने वाला और जो आभीत यादव है ये रहने वाला है गाउंत लईया थाना चतरपूर जिला पलामू ये वहां का रहने वाला तो इसका में जो एरिया ओफ उप्रेशन था वो चतर पलामू और अंगाबाद और गया है इसमें बहुत सारे केस्ट तकरीवन 15 के कीज़ गया है। जिसके चलते इसके उपरे नाम भी डेकलेयर हुआ है, इसमें 2016 में एक घटना इसमें किया था, जिसका के औरंगाबाद में इसका केस दर्ज हुआ था, तो साथ लोगों को IED से, छे लोगों को उसमें शिहीद हुए थे, डिबरा था नांतरगा तो केस दर्ज हुआ था, काला पहाड में, ये घटना हुई थी 2016 में, साथ जवान उसमें शिहीद हुए थे, 2016 की घटना है, और अन्य भी बहुत सारी जो संगीन और नक्सली घटनाओं में ये शामिल रहा है, जिसका सबका हमारे पास अभी केस दिटेल तो है, बाकी जो है इसके अभी पूरा अन्य भी ज जो हम लोग संपर्ख में, ये तो अभी तक जो हमको मिल पाया है, क्रिमिनल हिस्ट्री उसके हिसाब सी, 61 केसे में अभी ये वान्टेड है, तो कितने फिम इसके अंडर मकाम करता तर पाजी में इसके तो अभी तो इनका जादातर यहां से तो ये लोग भी चले गया थे, ज मर्जीत कुर्फ लखन यादव, ये गड़ाई तरी गाउं का है, बाराचटी थाना में पड़ता है, वो भी इसका एक जो है, इसी केस अंगठन का है, उसकी अभी पुलिस को तलाश है, उसी के संपर्क में होने की अभी सूचना मिली थी, जिसके चलती ऑपरेशन चलाया ग उसी में ये फिर ऑपरेशन चलाया गया था, तो अभी तो कूँके फोर्स की प्रेशन की यहाँ पे काफी अच्छी और उप्रेशन भी बहुत बड़िया थी यहाँ पे चल रहे हैं, लेकिन, क्योंकि ये घूम रहे थे तो अभी इस से पुषताष अमलोग कर रहे हैं, कि म इसका में आपको प्पाईल करकि दुबारा वड्साएम और यह कंप्लीट नहीं है, इसका में आपको वो कर देंगे, वड्साइब कर देंगे, पीडिया सेज़े. यह बहुत बड़ी उपलब्दी है हमारे स्रक्षाबनों के लिए जिला फुनिस के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी है स्रक्षाबनों के लिए का में बेजर रोल है तो एसस्वी को ही जाएगी है यह वही है जो यह मैं आपको गुरुप में डाओ जाती है इसका प्रिमिनल इस्ट्री अपर भी आजे है आए जाएगे है आए प्रिमिनल अगॉरी शल्ट्री जाएगे है जाएगे डेक स्रक्षा जाएगे है यह वह इसका ड्रिमिनल इस्टर्थाग्प्शनों अधर्धश्री आचय को पिर नहीं नहीं कर दो कर दो कि अधिया जगे है अजय है हुझरक है 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 5, 6, 6, 10, 8, 12, 17, 18 あविर, 6, 11, 19, 20 दॉद नहीं